लीजिए सुनिए सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला की लिखी कहानी, Padma Aur Lili, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। पद्मा के चंद्रमुख पर षोडश कला की शुभ्र चंद्रिका अमलान खिल रही है। एकांत कुंज की कली सी प्रणय के वासंती मलय स्पर्श से हिल उठती, विकास के लिए व्याकुल हो रही है। पद्मा की प्रतिभा की प्रशंसा सुनकर उसके पिता ऑनरेरी मजिस्ट्रेट पंडित रामेश्वर जी शुक्ल उसके उज्ज्वल भविष्य पर अनेक प्रकार की कल्पनाएँ किया करते हैं। योग्य वर के अभाव से उसका विवाह अब तक रोक रखा है। मैट्रिक परीक्षा में पद्मा का सूबे में पहला स्थान आया था। उसे वृत्ति मिली थी। पत्नी को योग्य वर न मिलने के कारण विवाह रुका हुआ है, शुक्ल जी समझा देते हैं। साल भर से कन्या को देखकर माता भविष्य शंका से कांप उठती है। पद्मा काशी विश्वविद्यालय के कला विभाग में दूसरे साल की छात्रा है। गर्मियों की छुट्टी है, इलाहाबाद घर आई हुई है। अब के पद्मा का उभार, उसका रूप रंग, उसकी चितवन, चलन कौशल वार्तालाप पहले से सभी बदल गए हैं। उसके हृदय में अपनी कल्पना से कोमल सौंदर्य की भावना, मस्तिष्क में लोकाचार से स्वतंत्र अपने उच्छृंखल आनुकूल्य के विचार पैदा हो गए हैं। उसे निसंकोच चलती फिरती उठती बैठती हंसती बोलती देखकर माता हृदय के बोल वाले तार से कुछ और ढीली तथा बेसुरी पड़ गई हैं। एक दिन संध्या के डूबते सूर्य के सुनहले प्रकाश में निरभ्र नील आकाश के नीचे छत पर दो कुर्सियाँ डलवा माता और कन्या गंगा का रजत सौंदर्य एकटक देख रही थी। माता पद्मा की पढ़ाई, कॉलेज की छात्राओं की संख्या, बालिकाओं के हॉस्टल का प्रबंध आदि बातें पूछती हैं। पद्मा कहती है, हाथ में हाल की निकली स्ट्रैंड मैगजीन की एक प्रति तस्वीरें देखती जाती है। हवा का एक हल्का झोंका आया, खुले रेशमी बाल सिर से साड़ी को उड़ाकर गुदगुदाकर चला गया। सिर ढक लिया करो, तुम बेहया हुई जाती हो, माता ने रुखाई से कहा। पद्मा ने सिर पर साड़ी की जरीदार किनारी चढ़ा ली। आँखें नीची कर किताब के पन्ने उलटने लगी। पद्मा, गंभीर होकर माता ने कहा, जी। चलते हुए उपन्यास की एक तस्वीर देखती हुई नम्रता से बोली, मन से अपराध की छाप मिट गई। माता की वात्सल्य सरिता में कुछ देर के लिए बाढ़ सी आ गई। उठते उच्छ्वास से बोली, कानपुर में एक नामी वकील महेश प्रसाद त्रिपाठी हैं। हम्म। एक दूसरी तस्वीर देखती हुई, उनका लड़का आगरा यूनिवर्सिटी से एमए में इस साल फ़र्स्ट क्लास फ़र्स्ट आया है। हूँ पद्मा ने सिर उठाया। आँखें प्रतिभा से चमक उठी। तेरे पिताजी को मैंने भेजा था। वो परसों देखकर लौटे हैं। कहते थे, लड़का हीरे का टुकड़ा गुलाब का फूल है। बातचीत दस हज़ार में पक्की हो गई है। हम्म। मोटर की आवाज़ पा पद्मा उठकर छत के नीचे देखने लगी। हर्ष से हृदय में तरंगे उठने लगी। मुस्कुराहट दबाकर आप ही में हंसती हुई चुपचाप बैठ गई। माता ने सोचा, लड़की बड़ी हो गई है, विवाह के प्रसंग से प्रसन्न हुई है। खुलकर कहा, मैं बहुत पहले से तेरे पिताजी से कह रही थी, वो तेरी पढ़ाई के विचार में पड़े थे। नौकर ने आकर कहा, राजेन बाबू मिलने आए हैं। पद्मा की माता ने एक कुर्सी डाल देने के लिए कहा। कुर्सी डालकर नौकर राजेन बाबू को बुलाने नीचे उतर गया। तब तक दूसरा नौकर रामेश्वर जी का भेजा हुआ पद्मा की माता के पास आया, कहा, जरूरी काम से कुछ देर के लिए पंडित जी बुलाते हैं। जीने से पद्मा की माता उतर रही थी। रास्ते में राजेंद्र से भेंट हुई। राजेंद्र ने हाथ जोड़कर प्रणाम किया। पद्मा की माता ने कंधे पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया और कहा, चलो, पद्मा छत पर है, बैठो, मैं अभी आती हूँ। राजेंद्र जज का लड़का है, पद्मा से तीन साल बड़ा, पढ़ाई में भी। पद्मा अपराजिता बड़ी बड़ी आँखों की उत्सुकता से प्रतीक्षा में थी, जब से छत से उसने देखा था। आइए राजेंद्र बाबू, कुशल तो है। पद्मा ने राजेंद्र का उठकर स्वागत किया। एक कुर्सी की तरफ़ बैठने के लिए हाथ से इंगित कर खड़ी रही। राजेंद्र बैठ गया। पद्मा भी बैठ गई। राजेंद्र, तुम उदास हो? तुम्हारा विवाह हो रहा है? राजेंद्र ने पूछा। पद्मा उठकर खड़ी हो गई। बढ़कर राजेंद्र का हाथ पकड़कर बोली, राजेंद्र, तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं? जो प्रतिज्ञा मैंने की है, हिमालय की तरह उस पर अटल रहूँगी। पद्मा अपनी कुर्सी पर बैठ गई। मैगजीन खोल उसी तरह पन्नों में नज़र गड़ा दी। जीने से आहट मालूम दी। माता निगरानी की निगाह से देखती हुई आ रही थी। प्रकृति स्तब्ध थी। मन में वैसे ही अन्वेषक चपलता। क्यों बेटा, तुम इस साल भी ये हो गए? हंसकर पूछा। जी हाँ, सिर झुकाए हुए राजेंद्र ने उत्तर दिया। तुम्हारा विवाह कब करेंगे तुम्हारे पिताजी, जानते हो? जी नहीं। तुम्हारा विचार क्या है? आप लोगों से आज्ञा लेकर विदा होने के लिए आया हूँ। विलायत भेज रहे हैं पिताजी। नम्रता से राजेंद्र ने कहा, क्या बैरिस्टर होने की इच्छा है? पद्मा की माता ने पूछा। जी हाँ। तुम साहब बनकर विलायत से आना और साथ एक मैम भी लाना, मैं उसकी शुद्धि कर लूँगी। पद्मा हंसकर बोली, आँखें नीचे किए राजेंद्र भी मुस्कुराने लगा। नौकर ने एक तश्तरी पर दो प्यालों में चाय दी, दो रकाबियों पर कुछ बिस्कुट और केक, दूसरा एक मेज उठा लाया। राजेंद्र और पद्मा की कुर्सी के बीच रख दी, एक धुली तौलिया ऊपर से बिछा दी। सासर पर प्याले तथा रकाबियों पर बिस्कुट और केक रखकर नौकर पानी लेने गया। दूसरा आज्ञा की प्रतीक्षा में खड़ा रहा। मैं निश्चय कर चुका हूँ, जबान भी दे चुका हूँ, अब के तुम्हारी शादी कर दूँगा, पंडित रामेश्वर जी ने कन्या से कहा। लेकिन मैंने भी निश्चय कर लिया है, डिग्री प्राप्त करने से पहले विवाह न करूँगी। सिर झुकाकर पद्मा ने जवाब दिया। मैं मजिस्ट्रेट हूँ बेटी, अब तक अक्ल ही की पहचान करता रहा हूँ, शायद इससे ज्यादा सुनने की तुम्हें इच्छा न होगी। गर्व से रामेश्वर जी टहलने लगे। पद्मा के हृदय के खिले गुलाब की कुल पंखड़ियाँ हवा के एक पुरजोर झोंके से कांप उठीं। मुक्ताओं सी चमकती हुई दो बूंदें पलकों के पत्रों से झड़ पड़ी। यही उसका उत्तर था। राजेंद्र जब आया, तुम्हारी माता को बुलाकर मैंने जीने पर नौकर भेज दिया था, एकांत में तुम्हारी बातें सुनने के लिए। तुम हिमालय की तरह अटल हो, मैं भी वर्तमान की तरह सत्य और दृढ़। रामेश्वर जी ने कहा, तुम्हें इसलिए मैंने नहीं पढ़ाया कि तुम कुल कलंक बनो। आप ये सब क्या कह रहे हैं? चुप रहो, तुम्हें नहीं मालूम। तुम ब्राह्मण कुल की कन्या हो, वो क्षत्रिय घराने का लड़का है, ऐसा विवाह नहीं हो सकता। रामेश्वर जी की सांस तेज चलने लगी, आँखें भौहों से मिल गईं। आप नहीं समझे मेरे कहने का मतलब। पद्मा की निगाह कुछ उठ गई। मैं बातों का बनाना आज दस साल से देख रहा हूँ, तुम मुझे चराती है, वो बदमाश। इतना बहुत है, आप अदालत के अफसर हैं, अभी अभी आपने कहा था अब तक अक्ल की पहचान करते रहे हैं। ये आपकी अक्ल की पहचान है। आप इतनी बड़ी बात राजेंद्र को उसके सामने कह सकते हैं? बतलाइए, हिमालय की तरह अटल सुन लिया तो इससे आपने क्या सोचा? आग लग गई जो बहुत दिनों से पद्मा की माता के हृदय में सुलग रही थी। हट जा मेरी नजरों से बाहर, मैं समझ गया। रामेश्वर जी क्रोध से कांपने लगे। आप गलती कर रहे हैं, आप मेरा मतलब नहीं समझे। मैं भी बिना पूछे हुए बतलाकर कमजोर नहीं बनना चाहती। पद्मा जेठ की लू में झुलस रही थी। स्थल पद्म सा लाल चेहरा तमतमा रहा था। आँखों की दो सीपियाँ पुरस्कार की दो मुक्ताएँ लिए सगर्व चमक रही थीं। रामेश्वर जी भ्रम में पड़ गए, चक्कर आ गया, पास की कुर्सी पर बैठ गए, सिर हथेली से टेक कर सोचने लगे। पद्मा उसी तरह खड़ी दीपक की निष्कंप शिखासी अपने प्रकाश में जल रही थी।
क्या अर्थ है मुझे बता? माता ने बढ़कर पूछा। मतलब ये, राजेन को संदेह हुआ था मैं विवाह कर लूँगी। ये जो पिताजी पक्का कराए हैं, इसके लिए मैंने कहा था कि मैं हिमालय की तरह अटल हूँ, ना कि ये कि मैं राजेन के साथ विवाह करूँगी। हम लोग कह चुके थे कि पढ़ाई का अंत होने पर दूसरी चिंता करेंगे। पद्मा उसी तरह खड़ी सीधे ताकती रही। तू राजेन को प्यार नहीं करती? आँख उठाकर रामेश्वर जी ने पूछा। प्यार करती हूँ। करती है? हाँ करती हूँ। बस और क्या? पिता, पद्मा की आबदार आँखों से आंसुओं के मोती टूटने लगे, जो उसके हृदय की कीमत थे, जिनका मूल्य समझने वाला वहाँ कोई न था। माता ने ठोड़ी पर एक उंगली रख रामेश्वर जी की तरफ़ देखकर कहा, प्यार भी करती है, मानती भी नहीं, अजीब लड़की है। चुप रहो, पद्मा की सजल आँखें भौं से सट गई। विवाह और प्यार एक बात है, विवाह करने से होता है, प्यार आप होता है। कोई किसी को प्यार करता है तो उससे विवाह भी करता है। पिताजी जज साहब को प्यार करते हैं तो क्या इन्होंने उनसे विवाह भी कर लिया है? रामेश्वर जी हंस पड़े। रामेश्वर जी ने शंका की दृष्टि से डॉक्टर से पूछा, क्या देखा आपने डॉक्टर साहब? बुखार बड़े ज़ोर का है, अभी तो कुछ कहा नहीं जा सकता। जिस्म की हालत अच्छी नहीं, पूछने से कोई जवाब भी नहीं देती। कल तक अच्छी थी, आज एकाएक इतने ज़ोर का बुखार, क्या सबब है? डॉक्टर ने प्रश्न की दृष्टि से रामेश्वर जी की तरफ़ देखा। रामेश्वर जी पत्नी की तरफ़ देखने लगे। डॉक्टर ने कहा अच्छा मैं एक नुस्खा लिखे देता हूँ, इससे जिस्म की हालत अच्छी रहेगी। थोड़ी सी बर्फ़ मंगा लीजिएगा। आइस बैग तो क्यों होगा आपके यहाँ? एक नौकर मेरे साथ भेज दीजिए, मैं दे दूँगा। इस वक्त 104 डिग्री बुखार है, बर्फ़ डालकर सिर पर रखिएगा। 101 तक आ जाए, तब ज़रूरत नहीं। डॉक्टर चले गए। रामेश्वर जी ने अपनी पत्नी से कहा, ये एक दूसरा फसाद खड़ा हुआ, ना तो कुछ कहते बनता है न करते। मैं कौम की भलाई चाहता था, अब खुद ही नकटों का सिरताज हो रहा हूँ। हम लोगों में अभी तक ये बात न थी कि ब्राह्मण की लड़की का किसी क्षत्रिय लड़के से विवाह होता। हाँ, ऊँचे कुल की लड़कियाँ ब्राह्मणों के नीचे कुलों में गई हैं, लेकिन ये सब आखिर कौम में ही हुआ है। तो क्या किया जाए? स्फारित स्फुरित आँखें पत्नी ने पूछा। जज साहब से इसकी बचत पूछूँगा, मेरी अक्ल अब और नहीं पहुँचती। अरे छीटा! जी, छीटा चिलम रखकर दौड़ा। जज साहब से मेरा नाम लेकर कहना जल्द बुलाया है।
और भैया बाबू को भी बुला लाऊं? नहीं नहीं, रामेश्वर जी की पत्नी ने डांट दिया। जज साहब पुत्र के साथ बैठे हुए वार्तालाप कर रहे थे। इंग्लैंड के मार्ग रहन सहन भोजन पान, अदब कायदे का बयान कर रहे थे। इसी समय छीटा बंगले पर हाजिर हुआ और झुककर सलाम किया। जज साहब ने आंखें उठाकर पूछा, कैसे आए छीटा राम? हुजूर को सरकार ने बुलाया है और कहा है, बहुत जल्द आने के लिए कहना। क्यों? बीबी रानी बीमार है, डॉक्टर साहब आए थे और हुजूर बाकी छीटा ने कह ही डाला था। और क्या? हुजूर, छीटा ने हाथ जोड़ लिए, उसकी आंखें डबडबा आईं। जज साहब बीमारी कड़ी समझकर घबरा गए, ड्राइवर को बुलाया, छीटा चल दिया, ड्राइवर नहीं था। जज साहब ने राजेंद्र से कहा, जाओ मोटर ले आओ, चले, देखें क्या बात है। राजेंद्र को देखकर रामेश्वर जी सूख गए। टालने की कोई बात न सूझी। कहा, बेटा पद्मा को बुखार आ गया है, चलो देखो, तब तक मैं जज साहब से कुछ बातें करता हूँ। राजेंद्र उठ आया। पद्मा के कमरे में एक नौकर सिर पर आइस बैग रखे खड़ा था। राजेंद्र को देखकर एक कुर्सी उसने पलंग के नजदीक रख दी। पद्मा? राजेन। पद्मा की आंखों से टप टप गर्म आंसू गिरने लगे। पद्मा के एक टक प्रश्न की दृष्टि से देखते हुए राजेंद्र ने रूमाल से उसके आंसू पोंछ दिए। सिर पर हाथ रखा, सिर जल रहा था। पूछा, सिर दर्द है? हाँ, जैसे कोई कलेजा मसल रहा हो। दुलाई के भीतर से छाती पर हाथ रखा, बड़े जोर से धड़क रही थी। पद्मा ने पल के मूंद ली। नौकर ने फिर सिर पर आइस बैग रख दिया। सिरहाने थर्मामीटर रखा था। झाड़कर बॉडी के बटन खोल राजेंद्र ने आहिस्ते से बगल में लगा दिया। उसका हाथ बगल से सटाकर पकड़े रहा। नजर कमरे की घड़ी की तरफ थी। निकाल कर देखा बुखार एक सौ तीन डिग्री था। अपलक चिंता की दृष्टि से देखते हुए राजेंद्र ने पूछा, पद्मा, तुम कल तो अच्छी थी, आज एकाएक बुखार कैसे आ गया? पद्मा ने राजेंद्र की तरफ करवट ली, कुछ न कहा। पद्मा, मैं अब जाता हूं। ज्वर से उभरी हुई बड़ी बड़ी आंखों ने एक बार देखा और फिर पलकों के पर्दे में मौन हो गईं। अब जज साहब और रामेश्वर जी भी कमरे में आ गए। जज साहब ने पद्मा के सिर पर हाथ रखकर देखा, फिर लड़के की तरफ निगाह फेर कर पूछा, क्या तुमने बुखार देखा है? जी हां, देखा है। कितना है? एक सौ तीन डिग्री। मैंने रामेश्वर जी से कह दिया है, तुम आज यहीं रहोगे। तुम्हें यहां से कब जाना है? परसों ना? जी। कल सुबह बतलाना घर आकर पद्मा की हालत कैसी रहती है। और रामेश्वर जी, डॉक्टर की दवा करने की मेरे ख्याल से कोई जरूरत नहीं। जैसा आप कहें। संप्रदान स्वर से रामेश्वर जी बोले। जज साहब चलने लगे। दरवाजे तक रामेश्वर जी भी गए। राजेंद्र वहीं रह गया। जज साहब ने पीछे फिरकर कहा, आप घबराइए मत, आप पर समाज का भूत सवार है।
मन ही मन कहा, कैसा बाप और कैसी लड़की। तीन साल बीत गए। पद्मा के जीवन में वैसा ही प्रभात, वैसा ही आलोक भरा हुआ है। वो रूप, गुण, विद्या और ऐश्वर्य की भरी नदी वैसी ही अपनी पूर्णता से अदृश्य की ओर वेग से बहती जा रही है। सौंदर्य की वो ज्योत राशि स्नेह शिखाओं में वैसी ही अम्लान स्थिर है। अब पद्मा एमए क्लास में पढ़ती है। वो सभी कुछ है, पर वो रामेश्वर जी नहीं है। मृत्यु के कुछ समय पहले उन्होंने पद्मा को एक पत्र लिखा था। मैंने तुम्हारी सभी इच्छाएँ पूरी की हैं, पर अभी तक मेरी एक भी इच्छा तुमने पूरी नहीं की। शायद मेरा शरीर ना रहे, तुम मेरी सिर्फ़ एक बात मानकर चलो। राजेंद्र या किसी अपर जाति के लड़के से विवाह न करना, बस। इसके बाद से पद्मा के जीवन में आश्चर्यकर परिवर्तन हो गया। जीवन की धारा ही पलट गई। एक अद्भुत स्थिरता उसमें आ गई। जिस जाति के विचार ने उसके पिता को इतना दुर्बल कर दिया था, उसी जाति की बालिकाओं को अपने ढंग पर शिक्षित कर, अपने आदर्श पर लाकर पिता की दुर्बलता से प्रतिशोध लेने का उसने निश्चय कर लिया। राजेंद्र बैरिस्टर होकर विलायत से आ गया। पिता ने कहा, बेटा, अब अपना काम देखो। राजेंद्र ने कहा, जरा और सोच लो, देश की परिस्थिति ठीक नहीं। पद्मा, राजेंद्र ने पद्मा को पकड़कर कहा। पद्मा हंस दी। तुम यहाँ कैसे राजेंद्र? पूछा। बैरिस्ट्री में जी नहीं लगता पद्मा, बड़ा नीरस व्यवसाय है, बड़ा बेदर्द। मैंने देश की सेवा का व्रत ग्रहण कर लिया है, और तुम? मैं भी लड़कियाँ पढ़ाती हूँ। तुमने विवाह तो किया होगा? हाँ किया तो है, हंसकर राजेंद्र ने कहा। पद्मा के हृदय पर जैसे बिजली टूट पड़ी, जैसे तुषार की प्रहत पद्मिनी क्षण भर में स्याह पड़ गई। होश में आ अपने को संभाल कर कृत्रिम हँसी रंग कर पूछा, किसके साथ किया? लिली के साथ। उसी तरह हंसकर राजेंद्र बोला, लिली के साथ? पद्मा स्वर में कांप गई। तुम्ही ने तो कहा था, विलायत जाना और मेम लाना। पद्मा की आँखें भर आई। हंसकर राजेंद्र ने कहा, यही तुम अंग्रेज़ी की एमए हो, लिली के माने? अभी आप सुन रहे थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की लिखी कहानी, Padma Aur Lili, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।